नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ गर्मियों की बहुत ही ख़ास मिठाई की रेसिपी। इस मिठाई को आप बिना चीनी के बना के तैयार करेंगे। सबसे अच्छी बात है यहाँ पे आपको मिल्क पाउडर की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है और ये बहुत ही स्वादिष्ट बढ़िया आपकी मिठाई बनके तैयार होने वाली है। मैं इसे आपको पास से दिखा रही हूँ कितनी शानदार दानेदार ये बनके तैयार हुई है। जब आप इस मिठाई को खाएंगे ना तो आपको मिल्क केक की याद आ जाएगी। बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया दानेदार सी बनके तैयार हुई है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इस सॉफ्ट सी और रसीली सी मिठाई को बनाना। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लेना है। इसमें डालना है एक कप दूध। यहाँ पे आप मेजरमेंट के लिए गिलास भी ले सकते हैं या फिर कप के नाप से भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक गिलास दूध का इस्तेमाल किया है और ये फुल क्रीम है। अगर आपके पास जो भी दूध आता है वो भी आप ले सकते हैं। और दूध को बस हल्का सा गर्म करना है और उंगली से इस तरह से छू के देखना है कि ये बहुत ज़्यादा गर्म तो नहीं है। बस इतना गर्म होना चाहिए जितना हम छू सके। तो यहाँ पर देखें दूध गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे ये आधे कप गुड़। यहाँ पर आप आप चीनी का इस्तेमाल करना चाहें तो चीनी का भी कर सकते हैं, गुड़ की जगह चीनी भी डाल सकते हैं। लेकिन इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने गुड़ का इस्तेमाल किया है। बिना चीनी के ही शानदार मिठाई बनके तैयार होगी, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगने वाली है। करना कुछ नहीं है, इसके लिए आपको ये दूध और गुड़ को अच्छे से घोल लेना है ताकि ये गुड़ दूध में अच्छे से घुल जाए। इसीलिए मैंने इसे हल्का गर्म किया था। अब इसे साइड रखेंगे ताकि अच्छे से घुल जाए। केक टिन ले लेंगे यहाँ पे। केक टिन में हम अपनी मिठाई को सेट करेंगे। यहाँ पर आप कोई थाली, प्लेट जो उसमें भी आप अपनी मिठाई सेट करना चाहें वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे केक टिन में मैंने बटर पेपर लगा दिया। बटर पेपर इसलिए लगा दिया कि जब हम कोई भी मिठाई निकालते हैं ना तो वो बहुत ही आसानी से निकल आती है, कोई परेशानी नहीं होती है। थोड़ा सा इसमें घी या तेल लगा दीजिए। वैसे तो बटर पेपर में कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। तो बस यहाँ पर देखें अब दूध में जो गुड़ था वो अच्छे से घुल चुका है और इसे छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत कचरा है तो वो निकल जाएगा। अब वापस से इस दूध को हम कढ़ाई में डाल लेंगे। तो देखें यहाँ पे मैंने वापस से इस दूध को कढ़ाई में डाल लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इस दूध को गैस के ऊपर रख देना है और बाकी की चीज़ें भी हम इसमें ऐड करेंगे। लेकिन उससे पहले हम इसकी तैयारी कर लेते हैं। तो एक मिक्सी का जार ले लेते हैं।
और इसमें डालेंगे एक कप ड्राई कोकोनट। यहाँ पे पूरा एक कप ड्राई कोकोनट का मैंने इस्तेमाल किया है। गर्मियों में इस मिठाई को आप आराम से खा सकते हैं, कोकोनट से बनी है, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। साथ में यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट में काजू लिए हैं। यहाँ पे आपको 10 से 15 काजू का इस्तेमाल करना है। तो बस इस तरह से आप काजू ले लीजिए, बहुत ज़्यादा काजू की ज़रूरत नहीं है। अगर आप काजू नहीं डालना चाहते हैं तो जो भी ड्राई फ्रूट डालना चाहें वो डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो देखें इस तरह से बढ़िया से इसे पीस के तैयार कर लीजिए। अब देखें कोकोनट बहुत ही अच्छे से पिस गया है। दोनों चीज़ों को हमने बढ़िया तरीके से पीस लिया है। आप चाहो तो इसमें एक दो चम्मच चीनी डालकर पीस सकते हो। तो अगर कोई दिक्कत हो तो आप एक दो चम्मच इसमें चीनी डाल के बढ़िया से पीस के तैयार कर सकते हो। आप देखें यहाँ पे गैस पे मैंने दूध को रख दिया है। आंच को बिल्कुल धीमा करना है क्योंकि जैसे ही दूध हमारा गर्म होगा वैसे ही हम सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। इस तरह से हमें बहुत ज़्यादा दूध को गाढ़ा नहीं करना है या फिर बहुत देर तक पकाना नहीं है। तीन से चार मिनट ही पकाना, गर्म करेंगे, इससे ज़्यादा हमें दूध को नहीं पकाना है। बहुत ही इजी तरीके से ये मिठाई बन जाती है। इसमें बिगड़ने के कोई चांस नहीं है क्योंकि हमने चाशनी वगैरह कुछ भी नहीं बनाया है। तो ये मिठाई बहुत ही शानदार बढ़िया बनके तैयार होती है। आप देखें यहाँ पे साथ में मैंने इलायची का पाउडर डाल दिया है। ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इलायची का। अगर कोई भी मिठाई कुछ भी बनाते हैं हम, अगर इलायची का पाउडर डालते हैं तो उसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इलायची के पाउडर डालने के बाद मैंने दो मिनट और इसे गर्म किया है। अब हम इसे इससे ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे। देखें ये गर्म हो गया है, काफ़ी गर्म आपको ये वीडियो में दिख रहा होगा। बस इसी तरह से हमें गर्म कर लेना है और जैसे ही इसमें हल्का हल्का सा दाना उठने लगे ना दूध में हमारे, ये देखें, वैसे ही हमें इसमें कोकोनट डाल देना है। जैसे हम मिल्क केक वगैरह बनाते हैं तो दूध को फाड़ते हैं, तो वैसे ही इस मिठाई को बनाने के लिए आपको ऐसा ही करना है। हल्का सा इसमें दाना उठने लगे तो आपको ये ड्राई कोकोनट तुरंत इसमें डाल देना है। बहुत ही अच्छी आपकी मिठाई बनके तैयार होगी। दो से तीन फ्लेवर इस मिठाई में आपको टेस्ट में आएंगे, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बढ़िया लगेगी। आप देखें ऐसे ऐसे मैंने पकाते हुए इसे थोड़ा सा थिक कर लिया है। कुछ इस तरह से ये दिख रहा है, लेकिन अभी हमें इसे और पकाना है। तो बस इस तरह से चलाते जाइए और बढ़िया तरीके से इसे भून कर तैयार कर लीजिए। यहाँ पर देखें अब मैं इसे आपको पास से दिखा रही हूँ कि कुछ इस तरह से ये देखने में लग रहा है। अब इसमें आप चाहो तो मिल्क पाउडर वगैरह भी डाल सकते हो या फिर घर की ताज़ी मलाई डाल सकते हो, और भी इस मिठाई को स्वादिष्ट और बढ़िया बनाने के लिए।
तो यहाँ पे देखें मेरे पास मावा था तो मैंने आधे कप यहाँ पे मावा का इस्तेमाल किया है। आप चाहो तो यहाँ पे मिल्क पाउडर जैसे मैंने बताया डाल सकते हो या फिर आधे कप घर की ताज़ी मलाई का भी इस्तेमाल कर सकते हो इस मिठाई को बनाने में। यहाँ पर देखें मावा डालने के बाद ये मिठाई और भी दानेदार और शानदार बनके तैयार होगी। इस मिठाई को आप किसी को भी खिलाएंगे कोई यकीन नहीं करेगा कि आपने इसे घर पे बना लिया है। बिल्कुल मार्केट से भी अच्छी आपको ये मिठाई बनके तैयार होने वाली है। और जैसे मैंने बताया इसमें फ्लेवर बहुत ही शानदार आने वाला है। घर के ही कुछ सामान से देखें ये बन जाती है। अब मैंने इसे बढ़िया तरीके से धीमी आंच में भून लिया है। इसका कलर देख रहे हैं आप कितना प्यारा अच्छा सा आ गया है। थोड़ा सा हिस्सा निकाल कर इसे चेक कर लीजिए। इस तरह से इसका गोला बनना चाहिए। बहुत ज़्यादा मतलब चिकना गोला नहीं बनेगा, सॉफ्ट ही बनेगा। तो बस इसे निकाल लीजिए और साइड रखिए और केक टिन में इसे सेट कर दीजिए। तो बस इस तरह से मिठाई को डाल दीजिए और बढ़िया तरीके से फैला के चिकना कर दीजिए। चम्मच की सहायता से इसे बढ़िया से चिकना कर देना है। देखने में आपको मिल्क केक लग रहा होगा पर ये मिल्क केक नहीं है, पर मिल्क केक से भी ज़्यादा शानदार ये मिठाई बनके तैयार हो गई है। और इसे सेट करने में पंद्रह से बीस मिनट आपको आराम से लग जाएगा। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे फ्रिज में रख के भी सेट कर सकते हैं। इसे पीसेस में कट कर लीजिए बढ़िया तरीके से, जैसे पीस आपको पसंद हो। मैंने कुछ चौकोर पीस में इसे कट कर लिया है। देखें कितनी शानदार और सॉफ्ट दानेदार हमारी मिठाई बन गई है। यहाँ पे मैंने गुलाब की पत्ती और पिस्ता से सजा दिया है। आप चाहो तो एक एक काजू रख के भी इसे सजा सकते हो। सजाना आपके ऊपर है, आप इस मिठाई को कैसे सजाना चाहते हो। हमारी सुपर टेस्टी मिठाई बनके तैयार हो गई है और यकीन मानिए ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। मैं इसे आपको पास से दिखा रही हूँ, एकदम दानेदार सॉफ्ट सी ये बनके तैयार हुई है। ये देखें कितनी बढ़िया है। तो चलिए मिलेंगे इसी तरह से।